नमस्कार, ओम शांति। मैं Anil Kumar आज आप लोग के बीच नाइन्थ क्लास के इंग्लिश का पांचवा कविता, जिसका नाम है साउंड, अर्थात ध्वनि का भावार्थ लेकर आया हूँ। यह कविता RajNI PARULEKAR जी के द्वारा रचित है। बहुत ही संवेदनशील कविता है, काफ़ी अच्छी कविता है। इस कविता के माध्यम से कवित्री ने पेड़ के महत्व को बताया है। पेड़ के महत्व से हम लोग पूर्व परिचित हैं। पेड़ से हम लोग को स्वच्छ वायु, फल, फूल, इमारती लकड़ियाँ, ईंधन, वर्षा का जल प्राप्त होता है, लेकिन लोग उसके महत्व को न समझकर उन्हें काट कर गिरा देते हैं। काटने के बाद पेड़ के मन में क्या कोई दर्द होता है, क्या वो कष्ट अनुभव करते हैं, इन्हीं भावों को इस कविता के द्वारा व्यक्त किया गया है। तो पहले हम लोग कवित्री का परिचय जानते हैं, फिर कवित्री इन पंक्तियों के माध्यम से अपने पाठकों को क्या कहना चाहती है उसको हम लोग विस्तार से समझेंगे। तो शुरू करते हैं। RajNI PARULEKAR, born 1945, recipient of Maharashtra State Award, is a poet in Marathi with three collections of poems to her credit. RajNI PARULEKAR ji का जन्म 1945 ईस्वी में हुआ था। वे एक मराठी कवित्री हैं और उन्हें महाराष्ट्र राज्य पुरस्कार भी प्राप्त हुआ है। उनके नाम पर कविताओं का तीन संग्रह लिखने का श्रेय है। The present poems taken from Indian literature has been translated by Suhas Suryakant Limaye. प्रस्तुत कविता जो भारतीय साहित्य से ली गई है, इसको अंग्रेजी में सुहास सूर्यकांत लिमये जी के द्वारा अनुवाद किया गया है। तो चलते हैं कविता की ओर। A tree in the woods is hacked, its branch breaking away. What do the harps whisper to each other? Do they moan and groan in the heart of their hearts? And do these logs driven from each other reminisce? तो कवित्री कहती है, कि a tree in the woods is hacked, जंगल में एक पेड़ को काट दिया जाता है। इट्स ब्रांच ब्रेकिंग अवे, इसकी शाखा को तोड़कर अलग कर दिया जाता है। What do the halves whisper to each other, तो इसके जो कटे हुए टुकड़े हैं, आधा हिस्सा है, एक दूसरे के साथ आपस में क्या कानाफूसी करते हैं या क्या फुसफुसाते हैं। Do they moan and groan in the heart of their hearts, क्या वे अपने दिल ही दिल में कराहते हैं या दर्द से तड़पते हैं। And do these logs driven from each other reminisce, या फिर एक दूसरे से कटे हुए ये लकड़ी के कुंदे अपने बीते हुए समय को, अतीत को याद करते हैं। Do they remember how the wind tossed them, how they got drenched in the rain and the blossoms in the spring and the fall in autumn. क्या वे याद करते हैं कि हवा कैसे उन्हें उछाला करती थी, how they got drenched in the rain, और कैसे वो वर्षा के जल में भीग जाते थे, and the blossom in the spring, और वसंत ऋतु में कैसे खिले फूलों से लद जाते थे, and the fall in autumn, और पतझड़ में अपने पुरानी पत्तों को गिरा देते थे। Oh but the wind knows, the wind blowing with a din in places forlorn sings such songs. ओह लेकिन हवा जानती है, शोरगुल की आवाज़ के साथ बहने वाली हवा उन सुनसान स्थानों पर उन गीतों को, ऐसी गीतों को गाती है। Those songs not all could praise, many a man is blunt, he doesn't even sense the agonies caught, even in simple words. उन गानों की सभी लोग प्रशंसा नहीं कर सकते हैं। अधिकांश पुरुष, many a man is blunt, अधिकांश पुरुष भोंदू होते हैं, मंद बुद्धि के होते हैं। He does not even sense उनके पास इतनी समझ नहीं होती है the agonies caught even in simple words कि उसमें निहित दर्द को सरल शब्दों में भी समझ सके, जान सके। What then of these songs? They are just sounds, such sounds as would be choked to, to death if confined in the strokes and coils of a script. What then of these songs? फिर उन गानों का क्या होगा? फिर उन गानों का क्या औचित्य है? They are just sounds, वे केवल एक आवाज़ है। Such sounds as would be choked to death, ऐसी आवाज़ों को दम घोंट कर मार दिया जाएगा। If confined in the strokes and coils of a script, यदि लिपि के, यदि लिपियों में उनकी उपस्थिति साबित हो जाए। तो इस प्रकार से हम लोगों ने इस कविता के भाव को समझा। आशा करता हूँ कविता का भाव समझ में आ गया होगा। अब हम लोग देखते हैं इस कविता के अंतर्गत आए हुए कठिन शब्दों को। रेसिपिएंट मीन्स होता है प्राप्तकर्ता, अवार्ड मीन्स पुरस्कार, कलेक्शंस मीन्स संग्रह, क्रेडिट मीन्स श्रेय, लिटरेचर मीन्स साहित्य, ट्रांसलेटेड मीन्स अनुवादित, हैक्ड मीन्स काट दिया गया, ब्रांच मीन्स शाखा, ब्रेक अवे मीन्स तोड़ कर अलग कर देना, हाफ्स मीन्स आधा टुकड़ा, विस्पर मीन्स फुसफुसाना, ईच अदर मीन्स एक दूसरे, मोन मीन्स विलाप करना, ग्रोन मीन्स तड़पना, हार्ट मीन्स हृदय, लॉग्स मीन्स कुंदा लट्ठा, रेमिनिस मीन्स अतीत को याद करना, बीते हुए दिन को याद करना, रिमेम्बर मीन्स याद करना, टॉस मीन्स उछालना, ड्रेंच्ड मीन्स भीग जाना, ब्लूजम मीन्स खिलना, फूल खिलना, स्प्रिंग मीन्स बसंत, ऑटम मीन्स पतझड़, फॉल मीन्स गिरना, विंड मीन्स हवा, डीन मीन्स शोरगुल करना, सरसर फरफर की आवाज़ करना, ब्लोइंग मीन्स बहना, फॉरलॉर्न मीन्स सुनसान एकांत। आगे चलते हैं। प्रेज मीन्स प्रशंसा करना, ब्लंट मीन्स भोंदू, मंद बुद्धि का या बेरुखा, सेंस मीन्स समझ, अगोनीज मीन्स कष्ट, पीड़ा, चॉक्ड मीन्स दम घोटना, डेथ मीन्स मृत्यु, कन्फाइन मीन्स कैद, क्वाइल्स मीन्स लपेटन, स्क्रिप्ट मीन्स लिपि, स्ट्रोक्स एंड क्वाइल्स, स्ट्रोक्स। इस प्रकार से इसमें आए सारे शब्दों का हम लोगों ने अर्थ देखा। आशा करता हूँ यह वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगता है तो आप इसे अपने दोस्तों के बीच शेयर कर दें और आप अब इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आपने इस वीडियो को देखा, इसके लिए धन्यवाद। मिलता हूँ आपके साथ नए वीडियो में नए चैप्टर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, ओम शांति।